Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. Chapter number 14 chemical effect of electric current के हम क्या पढ़ने जा रहे हैं यहाँ पे? MIND MAP करने जा रहे हैं। ओके, तो यहाँ पर हम, हमारे पास जो टॉपिक है उसका नाम है chemical effect of electric current. सबसे पहले आप ये देखो कि इलेक्ट्रिक करंट क्या होती है। आप जानते हो कि इलेक्ट्रिक करंट जो है वो क्या होती है? इलेक्ट्रिक एनर्जी एक तरीके की। ओके, इलेक्ट्रिक क्या होती है? एनर्जी होती है। इलेक्ट्रिक क्या होती है?
Energy.
एनर्जी। और उस, उस एनर्जी का फ्लो जो वायर्स के अंदर होता है, उस एनर्जी का फ्लो उसको हम क्या बोलते हैं? करंट। ओके, उस एनर्जी का जो फ्लो होता है, ओके, मतलब कि, अ, मेटल के वायर में एक स्थान से, एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी होती है वो फ्लो होती है किस फॉर्म में?
Current.
करंट की फॉर्म में। ओके, तो यहाँ पर इतना ही काफ़ी है जानने के लिए। और अब हमको पढ़ना है कि इलेक्ट्रिक करंट के कौन-कौन से इफेक्ट हुआ करते हैं। तो बच्चों देखो, जब भी कोई करंट होती है, अगर वो किसी रास्ते से गुजरती है, ओके, अगर कोई आपके पास में इलेक्ट्रिक करंट है, सपोज ये इलेक्ट्रिक करंट आपके पास है और ये एक वायर से जा रही है इलेक्ट्रिक करंट, ओके, तो इसके कुछ इफेक्ट होते हैं। नंबर वन, ये जिस वायर से गुजरती है उस वायर को गर्म कर देती है। क्या कर देती है? उस वायर को गर्म कर देती है। आपने देखा होगा घर में आपके हीटर होगा, ठंड में आप लोग आग सेकते हैं तो उसमें एक ऐसे वायर लगे रहते हैं और वायर में जब आप करंट इनपुट करते हैं तो वायर क्या हो जाती है? गर्म हो जाती है। ओके, वायर जो हो जाती है क्या हो जाती है? गर्म हो जाती है, एकदम रेड फॉर्म में वायर हो जाती है। हो जाती है कि नहीं हो जाती बताइए? हाँ, तो ये यहाँ पे वायर गर्म होकर के क्या देती है आपको? हीट देती है। क्या देती है आपको?
Heat.
हीट। तो आपको वायर जो है गर्म होकर के हीट ब्लो किया करती है। ओके, सो हीट आपको प्रोड्यूस करती है, तो इसको बोलते हैं हीटिंग इफेक्ट। क्या बोलते हैं इसको?
Heating effect.
हीटिंग इफेक्ट। ये कहलाता है हीटिंग इफेक्ट। अब दूसरा <coughs> दूसरा आपने देखा होगा कि, उम, जैसे कि इसको क्या कहा जाए, केमिकल इफेक्ट। एक होता है chemical effect of electric current. Electric current ये क्या है? Chemical effect of electric current. इसको सिंपल वर्ड में समझिए बेटा, आपके मोबाइल में बैटरी होती है, बोलिए यस और नो? आपके मोबाइल में बैटरी होती है। आप मोबाइल के बैटरी में मेनली होता है दो मेटल की रॉड होती है। क्या होती है? दो मेटल की।
Rod.
एक रॉड को जिस पे प्लस चार्ज होता है उसको बोलते हैं एनोड। क्या बोलते हैं?
Anode.
और जिस पे माइनस चार्ज होता है उस रॉड को क्या बोलते हैं?
Cathode.
कैथोड। ओके, जब आप मोबाइल का लगातार यूज करते हैं तो आप कहते हैं मोबाइल डिस्चार्ज हो गया। क्या हो गया? मोबाइल। और मोबाइल डिस्चार्ज हो जाने से ये जो आपके कैथोड और एनोड हैं कैथोड और एनोड है, इन पर चार्ज खत्म हो जाते हैं।
Discharge. Hmm.
इन पर क्या हो जाते हैं? चार्ज खत्म हो जाते हैं।
खत्म हो जाता
ओके, इन पर जो चार्ज होता है, इन पर जो वोल्टेज होता है वो फिनिश हो जाता है, खत्म हो जाता है। तो आप क्या करते हैं, तब आप मोबाइल की चार्जिंग प्लग में बैटरी को लगाते हैं कि नहीं लगाते बताइए?
हाँ।
और बैटरी से अपनी, मतलब चार्जिंग प्लग से अपने मोबाइल की बैटरी को दोबारा रिचार्ज करते हैं।
चार।
ओके, मोबाइल प्लग बैटरी को रिचार्ज करते हैं। तो ये क्या है, कौन इसको चार्ज करता है? करंट। कौन करती है?
करंट।
करंट। और करंट अपना केमिकल इफेक्ट दिखाती है। करंट अपना क्या दिखाती है? Chemical effect. तो करंट से आप कुछ केमिकल रिएक्शन अंदर करवाते हो। ओके, सो ये कहलाता है केमिकल इफेक्ट ऑफ करंट। इसको बोलते हैं केमिकल इफेक्ट ऑफ करंट। इसको बोलते हैं केमिकल इफेक्ट ऑफ करंट। तो ये जो इफेक्ट कहलाता है इसको केमिकल इफेक्ट ऑफ करंट बोलते हैं। ठीक है, चलिए देखिए, तो यस हम बात करते हैं सबसे पहले केमिकल इफेक्ट ऑफ करंट में सबसे पहला टॉपिक है यहाँ पर एनर्जी। ओके, तो एनर्जी के डिफरेंट फॉर्म देख लीजिए। एनर्जी जो आपको मिलती है, सबसे पहले एनर्जी आपको किस फॉर्म में दिखने को मिल रही है यहाँ पे? लाइट एनर्जी। कौन सी एनर्जी आपको देखने को मिल रही है यहाँ पे? Light energy. तो ये देखिए आपके पास में ये कौन सी एनर्जी है? लाइट एनर्जी है। ओके, दूसरी एनर्जी कौन सी भाई साहब? मैग्नेटिक एनर्जी। कौन सी एनर्जी है? Magnetic energy. Okay, magnetic energy आपको देखने को मिल रही है। फिर कौन सी एनर्जी है ये? हीट एनर्जी। ओके, ये कौन सी एनर्जी है? हीट एनर्जी। तो ये एनर्जी के डिफरेंट फॉर्म है, जिसमें लाइट एनर्जी है, जिसमें मैग्नेटिक एनर्जी है और जिसमें हीट एनर्जी है। डन। ओके, अब बात करते हैं इलेक्ट्रिसिटी की। तो अभी अभी आपने देखा कि इलेक्ट्रिक भी, इलेक्ट्रिसिटी क्या होती है? एक प्रकार की एनर्जी हुआ करती है। इलेक्ट्रिक जो होती है, इलेक्ट्रिक एनर्जी एक प्रकार की एनर्जी होती है। जैसे यहाँ पर इन्होंने बताई कि light energy, magnetic energy, heat energy, और एक प्रकार की एनर्जी मैं और अपनी तरफ से यहाँ पे लिखता हूँ, कौन सी एनर्जी? इलेक्ट्रिक एनर्जी। क्या होती है? हम्म, इलेक्ट्रिक एनर्जी। ओके, तो अब इलेक्ट्रिक एनर्जी, इलेक्ट्रिक एनर्जी को ही हम बोलते हैं इलेक्ट्रिसिटी। क्या बोलते हैं इसको?
इलेक्ट्रिसिटी।
इलेक्ट्रिसिटी। ओके, इलेक्ट्रिसिटी कैसे फ्लो होती है? देखो, इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करने के लिए मेनली आपके पास में कैसे फ्लो होती है? एक कंडक्टर यानी एक तार का टुकड़ा, एक तार का टुकड़ा होता है। इस तार के टुकड़े के अंदर बेटा फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं। क्या होते हैं? Free electron.
Electron.
अब जब फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं तार के टुकड़े के अंदर और आप लगाते हो यहाँ पे बैटरी, तो ये प्लस है और ये क्या है? माइनस। तो बैटरी लगाने से एक पोटेंशियल सेट हो जाता है। क्या सेट हो जाता है?
Potential.
पोटेंशियल मतलब लालच, पोटेंशियल मतलब लालच एक तरीके का। तो पोटेंशियल सेट हो गया, जिससे कि ये जो इलेक्ट्रॉन है ये सारे के सारे एक डायरेक्शन में मूव करना शुरू कर दे। जैसे पानी होता है ना, एक डायरेक्शन में भागना शुरू कर देता है, तो सारे के सारे इलेक्ट्रॉन एक डायरेक्शन में भागना शुरू कर देंगे।
इलेक्ट्रॉन खुद में निगेटिवली चार्ज होते हैं। क्या होते हैं?
Negative
निगेटिवली चार्ज। इलेक्ट्रॉन जो होते हैं निगेटिवली चार्ज पार्टिकल होते हैं, इसलिए वो किस प्लेट की तरफ भागते हैं? प्लस की तरफ, प्लस की तरफ जाते हैं। मतलब इलेक्ट्रॉन कहाँ जाता है? Negative to positive. Electron के नेगेटिव टू पॉजिटिव डायरेक्शन में चलने के कारण इलेक्ट्रॉन की अपोजिट डायरेक्शन में हम मानते हैं कि करंट फ्लो हो रही है। क्या मानते हैं?
current
करंट फ्लो हो रही है। तो करंट की डायरेक्शन कहाँ होती? पॉजिटिव टू नेगेटिव, और इलेक्ट्रॉन की डायरेक्शन होती नेगेटिव टू पॉजिटिव।
negative
ओके, तो एक्चुअली ये इलेक्ट्रॉन का फ्लो होना ही इलेक्ट्रिक करंट है। क्या है? इलेक्ट्रॉन का फ्लो, फ्लो होना ही क्या है? इलेक्ट्रिक करंट है। ओके, सो देखते हैं, यस, इलेक्ट्रिसिटी कैसे बनती है? Flow of electron, flow of electron.
electron
और अभी मैंने बताया जब भी कंडक्टर से इलेक्ट्रॉन फ्लो करेंगे तो क्या प्रोड्यूस होगी? हीट एनर्जी। क्या प्रोड्यूस होगी?
heat
हीट एनर्जी। कंडक्टर गर्म हो जाएगा, so produce heat energy, produce heat energy.
heat
और हीट के साथ साथ इलेक्ट्रिसिटी से क्या मिलती है? Light energy. आपने देखा होगा जो बल्ब होता है इलेक्ट्रिसिटी पे काम करता है और क्या प्रोड्यूस करता है? लाइट एनर्जी। क्या प्रोड्यूस करता है?
light
लाइट एनर्जी। तो इलेक्ट्रिसिटी से मेनली दो एनर्जी आपको देखने को मिलती है, okay, heat energy and light energy. Clear हुआ? तो what is this? This is electricity is the flow of electron, it produce heat energy as well as light energy. Done. Okay, now we talk about the conservation of electricity. Okay, how to conserve electricity means, uh, to conserve electricity, to save electricity, first we switch off unnecessary switches of the fans, lights. Okay, unnecessary. Okay, so switch off the fans, lights when they are not in use.
use
Okay, so this is, this may be the way of, uh, conserving of the electricity, first thing. Okay, and better to use LED light emitting diode bulbs. Today we are using light emitting diode bulbs, just like this. We using light emitting diode bulbs. These are more less consumption power, come come power खाते हैं। Okay, क्लियर हुआ ना? ये कम पावर खाते हैं। Like this, this, uh, bulb is of 9 watt, this bulb is of 9 watt, तो, तो it consumes very less amount of power compare, compare to that जो बल्ब आपके बड़े-बड़े आते थे 100 वाट पर के 50 वाट के जो पुराने वाले।
nine
So better to use what type of bulb? LED bulb. Okay, so, so to conserve electricity we should have to use what type of LED bulbs exactly. Okay, now talking about the conductor, talking about the conductor. So what are the conductor? The material which can flow the electricity, which can flow the electricity or conductor.
electricity
Okay, example, good conductors. So there are two types of conductor. Good conductor, they, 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 they can flow electricity very good. Okay, very easily, very easily.
easy
The materials which can flow electricity very easily are called good conductor of electricity, and silver is the best conductor of electricity. Which conductor?
silver
Silver. Silver is the best conductor of electricity. So good conductors, example metals, liquids. Yes, liquid are also conductor of electricity. आपने बैटरी देखी कभी? बैटरी के अंदर पानी भरा रहता है, yes or no? A liquid is there, yes or no? This liquid is called electrolyte. This liquid is called इलेक्ट्रोलाइट। इसको क्या बोलते हैं?
Electrolyte.
इलेक्ट्रोलाइट। और इसमें दो प्लेट रहती हैं, this is called anode and this one is called cathode. Cathode is negative, anode is positive. Done, <coughs> done. So what good conductor? Metal, liquid. Now bad conductor, what are the bad conductor? Usually non-metals. Usually non-metals.
Non
All non-metals are bad conductor. All non-metals are bad conductor of electricity.
bad conductor.
They are not conduct electricity at all. And distilled water. And what water?
Distilled water.
Distilled water. Because distilled water में, distilled water में किसी भी प्रकार के आयंस नहीं होते हैं। There is no positive, no negative.
Negative.
So <clears throat> there is no flow of electricity at all. Done? Any problem?
No.
Yes. Now we talking about electroplating.
Plating.
Electroplating. Okay. <clears throat> Yes. Uh, so electroplating की बात करते हैं। So, um, first we talk about the electrodes. First we talk about electrodes. So two type of electrodes are there. One and this. The electrode connected with the positive terminal of the battery. Positive terminal of the is called anode.
Battery.
Is called anode.
Anode.
So what is anode? The electrode connected to the positive terminal of the battery is called anode. And the second one, the electrode connected with the negative terminal of the battery is called cathode. Is called cathode. So there are two type of terminal, one is positive, one is negative. So electrode connected to the negative terminal of the battery is called is called cathode.
Negative. Cathode.
Done? Any problem? Yes. Next, uh, <coughs> बात करते हैं, थोड़ी सी यहाँ पे बात करनी पड़ेगी हमको, ऊपर का पार्ट तो पूरा कर लिया। अब हम बात करते हैं इलेक्ट्रोप्लेटिंग की। किसकी बात करते हैं? इलेक्ट्रोप्लेटिंग की। So what is electroplating? Covering of a metal with another metal. Covering of a metal with another metal.
Another.
Like आपके पास मान लो आपका कोई बहुत ही अच्छा ग्लास है, ओके, आयरन का ग्लास है, बहुत सुंदर है, आपको बहुत प्यारा है, बट उसके ऊपर क्या लगती है? जंग लग जाती है। क्या लग जाती है? जंग। तो आप चाहते हो कि मैं इसके ऊपर कुछ अलग से कोट कर दूं, कोई अलग मेटल चढ़ा दूं, इसके ऊपर कोई मैं अलग मेटल चढ़ा दूं, इसको प्रोटेक्टेड कर लूं, है ना।
चढ़ा।
जैसे हम लोग कलर कर लेते हैं ना चीज़ों को, क-, जैसे कि मान लो आप कोई चीज़ है, आपको ऊपर पन्नी चढ़ा दो, है ना, तो वो क्या हो जाएगी? सेफ हो जाएगी। या उसके ऊपर पेंट कर दो, है ना, तो क्या हो जाती है? प्रोटेक्ट हो जाती है। जैसे आपके घर में अलमारियों वगैरह में पेंट, पेंट होगा ना, दरवाजों में पेंट होगा, सो ऐसे ही हम क्या करते हैं, मेटल्स के ऊपर अलग अलग मेटल्स की परत चढ़ा देते हैं। This process is called electroplating. This process is called electroplating.
Electroplate.
Okay, so electroplating के एग्जाम्पल हम बात करते हैं। इलेक्ट्रोप्लेटिंग एग्जाम्पल्स, इलेक्ट्रोप्लेटिंग एग्जाम्पल्स में हम कई सारी मेटल्स की इलेक्ट्रोप्लेटिंग अलग-अलग करते हैं। एग्जाम्पल के लिए पहले हम आयरन का बताते हैं। आयरन का यूज़ कहाँ होता है बेटा? आयरन का यूज़ जो होता है सबसे ज़्यादा बिल्डिंग बनाने में होता है। आपने जानते हो छड़ लगती है, छड़ें, बड़े-बड़े सरिया लगते हैं, सो बिल्डिंग बनाने में होता है। And it is use in automobiles, it is use in automobiles.
Auto.
Now important line, by which metal you electroplate the iron? Answer zinc. Iron को किससे इलेक्ट्रोप्लेट किया जाता है?
Zinc.
जिंक से। मतलब आयरन के ऊपर किस चीज़ की परत चढ़ाई जाती है? जिंक की। Very important. Next, Tin. So what is tin? Tin is very important metal that is used to prevent spoil, spoilage of food. मतलब फूड को प्रोटेक्ट करने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है?
टिन का।
टिन का। Okay, iron cones are electroplated with tin. जो आयरन के कोन होते हैं, आयरन के क्या होते हैं, उनको किससे? टिन से हम इलेक्ट्रोप्लेट करते हैं। Okay, now about the tin, about the tin, tin is less reactive than iron. Tin is less reactive than iron.
iron.
तो टिन की प्लेटिंग कर दी जाती है जिससे कि, अ, ये लेस रिएक्टिव होता है, इस पर जल्दी से जंग नहीं लगती है। So this is called tin. Now next jewellery. Okay, jewellery बनाने के लिए, अ, इलेक्ट्रोप्लेटेड विद सिल्वर और, और गोल्ड, सिल्वर और गोल्ड। जो ज्वेलरी होती है उनको इलेक्ट्रोप्लेट कर दिया जाता है किससे? सिल्वर से या गोल्ड से, आर्टिफिशियल ज्वेलरी। ओके, इनको सिल्वर या गोल्ड से इलेक्ट्रोप्लेट, इनके ऊपर सिल्वर या गोल्ड की परत चढ़ा दी जाती है कुछ ज्वेलरी में। Okay, made up of the cheap metals. अब इसमें क्या है, सस्ते मेटल का इस्तेमाल करते हैं। जो लोग पूरी, अ, अच्छी ज्वेलरी नहीं खरीद, खरीद पाते हैं उनके लिए हम लोग चीप मेटल्स, सस्ते मेटल के ऊपर इनकी कोटिंग कर देते हैं और वो लोग ज्वेलरी का आनंद उठा सकते हैं। डन। अ, क्रोमियम, <clears throat> क्रोमियम, क्रोमियम की बात करते हैं। अ, yes, chromium electroplated with chromium, chromium elect, हाँ, electroplated with chromium object like, object like taps, car parts, wheel rims, resistant to scratches, don't corrode and shining surface. मैं कोरोन, मैं क्रोमियम की बात, बात बता दूँ आपको कि क्रोमियम से आप जिस चीज़ की इलेक्ट्रोप्लेटिंग करोगे, अ, उसका नंबर वन बहुत सारे फायदे हैं। जैसे आपने देखा होगा गाड़ियों की जो रिम होती है, जैसे आपके साइकिल की जो चक्के होते हैं, देखे हैं ना साइकिल के चक्के, साइकिल के चक्के में ये जो पार्ट होता है जो बहुत चमकता है चक्के के ऊपर का पार्ट, इस that is called rim. क्या कहते हैं इसको?
रिम।
रिम। ये बहुत चमकता है, तो इसमें किसकी कोटिंग की होती है? क्रोमियम की। किसकी कोटिंग की होती है?
क्रोमियम।
क्रोमियम की। इसमें जंग नहीं लगता है, ओके, और इसमें स्क्रैच नहीं आते हैं। इसमें क्या नहीं आते हैं? स्क्रैच नहीं आते। तो इसमें आपके जो टैप्स होते हैं, नल वगैरह देखे होंगे आपने, चमचमाते हुए नल, वो कितने सालों तक पानी की, पानी फ्लो करते हैं मगर उनमें कोई स्क्रैच वगैरह नहीं आता है, उनमें कोई जंग नहीं लगता है, because वो किसके बने होते हैं?
क्रोमियम।
उनमें क्रोमियम की कोटिंग होती है। ओके, जो चमचमाता सा ऊपर रहता है, that is called chromium. Done. अब बात करते हैं यूज ऑफ इलेक्ट्रोप्लेटिंग। इलेक्ट्रोप्लेटिंग के यूज की बात करते हैं तो what is the use of electroplating? First, coating metal object, metal object को कोट करने में, okay, making surface shiny, surface को चिकना बनाने में, make object resistance of scratches, scratches proof बनाने में चीज़ों को, स्क्रैच ना लगे। जैसे ये आपके मोबाइल के पीछे अगर मैं क्रोमियम की कोटिंग करा दूँगा, फिर आपके मोबाइल में स्क्रैच भी करूँगा, घिसूँगा यहाँ पे, तो उस पर स्क्रैच नहीं आएगा। Okay, then electroplate less expensive metals. Okay, electroplate less expensive metals. <clears throat> ठीक है ना? आ, मतलब कि ये जो है कि इलेक्ट्रोप्लेटिंग जो होती है आपके जो अच्छे वाले मेटल्स होते हैं, जो महँगे मेटल होते हैं तो उनको प्रोटेक्शन देती है। क्या देती है? प्रोटेक्शन। एग्जाम्पल के लिए आयरन को भी प्रोटेक्शन कौन देती है? इलेक्ट्रोप्लेटिंग ही देती है। जिंक के, जिंक को आप लपेट दोगे आयरन के ऊपर तो आपका आयरन रिएक्ट नहीं करेगा and your iron will be work for more days, उसके ऊपर एटमॉस्फेयर का एक्शन नहीं पड़ेगा तो आपका आयरन सुरक्षित रहेगा। Done. So this is uh, all about the um, <clears throat> mind map related to the chemical effect of current. Okay, and uh, one more, अब, अब इसके बाद मेरे ख्याल से चैप्टर बना है सम नेचुरल फिनोमेना, यस नो। चलिए तो इसको कंप्लीट करिए। कंप्लीट करने के बाद इसके आप चैप्टर करेंगे, एनसीईआरटी के इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे, देन उसके बाद हम क्या करेंगे इसका NCERT question and answer. Okay, so that's it, thank you so much.